कॉलेजेस की बात करें वेस्ट बंगाल में तो मुझे तो लगता है कि गाइस इसकी जो कैंपस है वो बहुत बड़ी है, बहुत अच्छा है। पर आप एक मेरे प्रश्न आ रहा था कि सिविल इंजीनियरिंग मुझे कौन से अच्छे कॉलेजेस में मिल सकता है, पर तो आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो Jalpaiguri Government Engineering College. मैंने आपको बताया था IT बहुत ही नया branch है, तो गाइस IT की fees एज कंपेयर टू वो सब काफ़ी हाई है, तो इसलिए IT की जो है आपकी जो कि जो रैंक भी मतलब आप देखेंगे रैंक वो भी ज़रा नीचे होगी। और एवरेज सीटीसी देखकर आपकी हो जाएगी माथा गुल, क्योंकि यहाँ पर बता रहे हैं 5.6 की एवरेज प्लेसमेंट रेशियो है। टेक्नोलॉजी भी साथ सात हज़ार जानी चाहिए। और मैकेनिकल मेरे ख्याल से तो गाइज मत पूछो मेरे से कि लास्ट टाइम मैंने जलपाईगुड़ी इंजीनियरिंग कॉलेज की मैकेनिकल की डिसेंट्रलाइज वीडियो बनाई थी, वहाँ पर गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो कितने सीट्स हैं, वहाँ पर ऑलमोस्ट ट्वेंटी की सिक्सटीन सीट्स ब्लैंक थी। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है vivek और आज की वीडियो बहुत ही खास है, क्योंकि गाइस आज आज जो कॉलेज के बारे में बात करेंगे गाइस वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि गाइस ये काफ़ी सालों से वेस्ट बंगाल का शान बना रखा है। तो गाइस मुझे पर्सनली लगता है कि ये कॉलेज बहुत ही अच्छा है, क्योंकि गाइस काफ़ी सालों से आप मतलब इंडिया मतलब इंडिया में काफ़ी नाम है इस कॉलेज का, और इसकी जो फैकल्टी मेंबर्स है और इनकी जो हमेशा मैं रिव्यू सुनता हूँ ये कॉलेज के बारे में अच्छा ही कुछ ना कुछ सुनता रहता हूँ मैं अपने कॉलेज लाइफ में। तो इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि ये कॉलेज की वीडियो बहुत ही अच्छे से देखिए, और अगर आपको चांस मिलता है, आपकी रैंक इसके केपेबल है और Government college आप खोज रहे हैं अच्छी वाली, तो श्योरली इसे ट्राई कर सकते हैं बिना कुछ सोचे। तो चलिए पहले देखते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पर हम देखते हैं, चलिए पहले देखते हैं कि आपको जितने भी इंफॉर्मेशन मैं बताऊंगा आपको कहाँ मिल सकता है। आपको मिल सकता है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट में G E E C dot A C dot in पे, ठीक है। इसकी Official link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप यहाँ पर जाके सब चीज़ें देख सकते हो। मुझे तो इसकी वेबसाइट की आउटलुक भी काफ़ी पसंद आई। इवन गाइज इनकी बात करें तो कॉलेज की अगर Government कॉलेजेस की बात करें वेस्ट बंगाल में, तो मुझे तो लगता है कि गाइज इसकी जो कैंपस है वो बहुत बड़ी है, ठीक है, as compare to any other government colleges. मतलब अगर हम बात करें जादवपुर की और ये सब चीज़ों की भी, तो मुझे लगा इसकी कैंपस काफ़ी बड़ी है। मेरी पर्सनल व्यू है, आप इस पर कोई क्वेश्चन नहीं कर सकते, ठीक है, अच्छी बात है। अब यहाँ पर हम बात करें गाइज अकेडमिक डिटेल्स के बारे में। सो गाइज मैं तो आपको कहूँगा कि बहुत ही बहुत सारे ब्रांचेस यहाँ मिलेंगे और बहुत अच्छे ब्रांचेस आपको मिलेंगे, ठीक है, बहुत अच्छे ब्रांचेस। फॉर एग्जाम्पल आपको सिविल मिलेगा, आपको इलेक्ट्रिकल मिलेगा, मैकेनिकल मिलेगा, कंप्यूटर मिलेगा, IT मिलेगा और इन्फॉर्मे यहाँ पर आपको मिलेगा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन। पर गाइज इंडिया में भी मतलब यहाँ पर वेस्ट बंगाल में IT एक बहुत ही नया branch है, इसलिए काफ़ी fees इसकी कंपेयर पे हाई है। और IT की यहाँ पर आप फैकल्टी मेंबर देख सकते हो बहुत कम है, मतलब फाइव परसेंट की फैकल्टी मेंबर की रेशियो है यहाँ पर, मतलब थ्री हो गया आपका। और सिविल इंजीनियरिंग बहुत अच्छा है। पर आप एक मेरे प्रश्न आ रहा था कि सिविल इंजीनियरिंग मुझे कौन से अच्छे कॉलेजेस में मिल सकता है, पर तो आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो Jalpaiguri Government Engineering College, it's very good college for civil engineering. और यहाँ पर बात करें मैकेनिकल इंजीनियरिंग, आपकी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, कोड डिपार्टमेंट के लिए कॉलेज बहुत फेमस है गाइस इस टाइम पर। और यहाँ पर आपकी कंप्यूटर की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें, तो ये भी as compare to other colleges अच्छी है, Government कॉलेजेस। और ऊपर की बात करें गाइस लाइब्रेरीज की, तो गाइस लाइब्रेरी के सेट आप देख के हैरान हो जाओगे। सिक्सटी थाउजेंड की लाइब्रेरी सेट है यहाँ पर और बुक्स की सेट है, और यहाँ पर लेबॉर्ट्रीज फोर्टी फाइव है। तो भाई नॉर्मल कॉलेजेस में 45 लेबॉर्ट्रीज नहीं होती, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है। नॉर्मल की बात कर रहा हूँ मैं, हर कॉलेज को कंपेयर नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पर गाइज कॉमन बॉयज़ रूम और ये सब सारी चीज़ें मिलेंगी। हॉस्टल भी छोटा है as compare to other colleges. So guys यहाँ पर कोई बात नहीं है, आप बाहर में हॉस्टल्स ले सकते हो, पीजीज ले सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंप्यूटिंग सेंटर्स मिलेंगे, इंडोर स्पोर्ट्स फैसिलिटी है और बहुत कुछ है। अगर हम बात करें गाइज इसकी फ़ीस के बारे में, तो मुझे फ़ीस भी लगा काफ़ी नॉर्मल, क्योंकि गाइज यहाँ पर सेकंड सेम थर्ड सेम से गाइज 3766 आपकी कोर ब्रांचेस की है और यहाँ पर आपके C S C E C लेते हैं तो आपकी छः हज़ार सात सौ रुपये पड़ती है। कॉलेज की जितनी बड़ी कैंपस है उसका कंपैरिजन तो बहुत कम है गाइज, ये fees Government college होते हुए भी। और फर्स्ट सेम और सेकंड सेम पे तो आपको कुछ ज़्यादा fees देना पड़ रहा है, पर जैसे कि मैंने आपको बताया था IT बहुत ही नया branch है, तो गाइज IT की fees एज कंपेयर टू वो सब काफ़ी हाई है। तो इसलिए IT की जो है आपकी जो कि ये जो रैंक भी मतलब आप देखेंगे रैंक वो भी ज़रा नीचे होगी एज़ कंपेयर टू ECE। तो गाइज यहाँ पर आप समझ सकते हो कि मुझे तो लगता है कि ये नॉर्मल है। आपकी अगर fees टोटल करके देखें तो तीस हज़ार रुपये से लेकर आप IT की बात करें तो एक लाख रुपए तक जा सकता है पूरा टोटल पे, ठीक है। अगर आप ई सी वी सी लेते हो तो फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड के बीच में मेकअप हो जाएगा। अब यहाँ पर हम बात करें गाइज यहाँ पर प्लेसमेंट रिकॉर्ड की, सो मुझे लगा ये काफ़ी ओके ओके क्योंकि ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। तो यहाँ पर गाइज 2019 में मुझे लगा कि सारे कॉलेजेस अपने प्लेसमेंट काफ़ी अच्छा दिखा रहे हैं, तो यहाँ पर गाइज हो गया 76% का प्लेसमेंट रेशियो, मतलब 24% बच्चे। सो यहाँ पर आप वो सारे बच्चे हो सकते हैं कि गेट के लिए प्रिपरेशन करते हो या फिर हायर स्टडीज़ में गए हो, ऐसा भी कुछ हो सकता है गाइस, ये सारी चीज़ें आप नहीं समझ सकते। यहाँ पर ऑफ कैंपस प्लेसमेंट भी हो सकता है, या फिर आपकी guys maximum CTC in campus placement में थर्टीन लैक्स की है, तो मुझे लगा ये काफ़ी अच्छा as compare to a tier two government private colleges thirteen lakhs की प्लेसमेंट रेशियो काफ़ी अच्छी है। और एवरेज सीटीसी देखकर आपकी हो जाएगी माथा गुल, क्योंकि यहाँ पर बता रहे हैं 5.6 की एवरेज प्लेसमेंट रेशियो है, 5.6 की आपकी हो गई एलपीए एवरेज प्लेसमेंट। मुझे तो लगा ये काफ़ी बड़ा, और कभी-कभी लगता है ये सब में संदेह, पर मुझे तो नहीं लगता कि गाइज कॉलेजेस ऐसे गलत बोलेंगे, तो मुझे लगता है कि गाइज ये काफ़ी अच्छा है। अगर हम बात करें गाइज 2018 की और 2019 के बीच के, तो गाइज 82% का प्लेसमेंट रेशियो जो मुझे लगा काफ़ी अच्छा। और इसके बाद आपकी गई मैक्सिमम सीटीसी 6 लैक्स और एवरेज हो गया आपका 4.5, तो मुझे ये भी लगा बहुत अच्छा, क्योंकि एवरेज 4.5 और 5 की होनी चाहिए जो हर एक Government college की मेरे कंपैरेटिवली, मेरे कंपैरिजन से आप उतनी रैंक स्कोर करते हो तो आप इतनी ज़्यादा प्लेसमेंट तो आ, सोच ही सकते हो अभी स्टार्टिंग से। आप 2017 और 2018 की बात करें तो गाइज यहाँ पर परसेंटेज रेशियो है 64, जहाँ पर मुझे लगता है गाइज कि कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि गाइज जितनी भी आप बात कर लो ऊपर नीचे नीचे ऊपर, तो 64 बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। तो यहाँ पर वो था 2018 में, तो अभी तो काफ़ी अलग हो गया, अभी काफ़ी बढ़ गया, तो ये मुझे लगा अच्छा। चलो Jalpaiguri engineering college guys 1961 पे स्टैब्लिश की गई थी, बहुत पुरानी कॉलेज है, तो मुझे लगता है ये बहुत ज़्यादा अच्छा, क्योंकि इतनी पुरानी कॉलेज होते हुए इतनी नाम अच्छी बात है। और यहाँ पर मास्टर डिग्री होती है गाइस टू ब्रांचेस में, तो मास्टर डिग्री के बारे में कोई वीडियोस हम नहीं बनाते। और यहाँ गाइस मैंने बता रहा था कि कितनी बड़ी कैंपस है, तो गाइस यहाँ पर दिया है 165 एकर्स की इनकी ओवरऑल लार्ज कैंपस है, तो ये भी मुझे लगा बहुत ज़्यादा अच्छा। अब यहाँ पर गाइस इमेजेस की बात करें तो गाइस ये सारे कुछ इमेजेस हैं जो कॉलेज की बारे में है, और ये जरा आउट ऑफ एरिया है, मतलब सिटी से काफ़ी दूर है ना, मतलब यहाँ पर सिटी क्या हुआ, कोलकाता हुआ तो कोलकाता से काफ़ी दूर है, तो अगर आपको ज़रा ग्रामीण लगेगा रहने में। डोमिसाइल की बात करें गाइस तो यहाँ पर हो गया है डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपके पास अगर नहीं है तो आप गवर्नमेंट कॉलेजेस नहीं ले सकते, ऐसा यहाँ पर उन्होंने नोटिस पे दिया था। अगर आप seat matrix की बात करें तो गाइस 32 सीट्स और 31 सीट्स के बीच में आपको मिलेगा एक जनरल कैटेगरी को, और वन सीट्स मिलेगा फिजिकली हैंडीकैप्ड वाले जनरल कैटेगरी को। ओबीसी ए के लिए 6 से 5 सीट है और ओबीसी बी के लिए 4 सीट है। और यहाँ पर आपके पास और एससी कैंडिडेट, एसटी कैंडिडेट के लिए भी अच्छे खासे सीट्स है, 12 और यह हो गया। और यहाँ पर गाइस टीएफडब्ल्यू की जितने आप सीट्स की बात करें तो टीएफडब्ल्यू 3 करके सीट दी गई है। अगर आपको ये ऑफिशियल seat matrix डाउनलोड करनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप डाउनलोड कर लो। सो गाइज यहाँ पर हम और भी चीज़ें देखेंगे, that is about 2019 की कुछ Cut offs देखेंगे। तो गाइज ये है ऑफिशियल Cut offs. तो यहाँ पर ऑफिशियल कट ऑफ में गाइज सिविल इंजीनियरिंग जो है वो 8000 तक जा रही है, पर मुझे ऐसा लगता है कि गाइज इस साल 10,000 तक जाएगी। तो आप सिविल इंजीनियरिंग अगर 10,000 तक जा रहे हो जनरल कैटेगरी में तो आप ट्राई कर सकते हो। हर S T candidate, S T, S C candidate जितने भी यहाँ Cut offs है, मैं वहाँ से कहूँगा कि आप 2-3 हज़ार बढ़ा लो तो आपकी वहाँ पर जा सकती है, क्योंकि इस साल मेरे ख्याल से कट ऑफ ज़रा गिरने चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर गाइज यहाँ पर है कि आप यहाँ पर कंप्यूटर साइंस branch में हो तो आपकी 4 से 5 हज़ार तक की रैंक होनी चाहिए, तो ज़रूर इस पर ट्राई कर सकते हो। और अगर आपकी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग चाहिए आपको तो आपकी छः हज़ार सात हज़ार तक की रैंक होनी चाहिए, समझ लो आप पहले से। और यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की बात करें तो गाइज 58 यहाँ पर आपको थाउजेंड की जा रही है, तो मतलब मेरे ख्याल से तो गाइस 5800 तक जा रही है, तो मेरे ख्याल से गाइस इस साल 6-7 हज़ार तक जानी चाहिए। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी भी साथ 7,000 जानी चाहिए। और मैकेनिकल मेरे ख्याल से तो गाइस मत पूछो मेरे से कि लास्ट टाइम मैंने जलपाईगुड़ी इंजीनियरिंग कॉलेज की मैकेनिकल की डिसेंट्रलाइज वीडियो बनाई थी, वहाँ पर गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो कितने सीट्स हैं, वहाँ पर ऑलमोस्ट ट्वेंटी की सिक्सटीन सीट्स ब्लैंक थी। तो आप देख सकते हो गाइस कि बहुत सारे ऐसे सीट्स बाद में ब्लैंक हो जाएंगे। और यहाँ पर गाइस यहाँ पर टीएफडब्ल्यू की बात करें तो टीएफडब्ल्यू में गाइस 5000 से 4000 तक के आप सब कुछ देख सकते हो। मतलब गाइस टीएफडब्ल्यू के लिए काफ़ी फाइट होता रहता है कि मुझे टीएफडब्ल्यू क्यों 3 सीट से गाइस टीएफडब्ल्यू की, तो फाइट तो होना काफ़ी लाजमी है। सो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे 2018 की कुछ Cut offs के बारे में। सो गाइस 2018 में मैं देख सकता हूँ कि जैसा मैं बता रहा था आपको कि कंप्यूटर साइंस आपकी 7000 तक जा सकती है, हाँ कंप्यूटर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन 8000 जा सकती है, 8000, 9000, 10000 तक जा सकती है। तो बहुत अच्छे चांसेस है गाइस 10,000 तक एक Government college खोजना और जलपाईगुड़ी जैसा बहुत मुश्किल है गाइस, आपको यहाँ मिल सकता है। सिविल इंजीनियरिंग यहाँ पर गाइस 13,000 मैं आपको कह रहा था लास्ट टाइम वहाँ पर 6,000 था, यहाँ पर 13,000 मतलब 14-15 हज़ार तक। तो मैं बेसिकली आपको कहना चाहता हूँ कि अगर आपके पास 10-20 हज़ार तक की, 10-15 हज़ार तक की रैंक है तो यहाँ यहाँ पर सिविल या मैकेनिकल आप ट्राई कर सकते हो। और अगर आपके पास है दस बारह तेरह हज़ार तक की रैंक, जहाँ पर आप पहले E C E, computer science, information technology, ये सारी चीज़ें दे दो। गाइज मैं आपको पहले ही कहता हूँ कि कोई भी जगह आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कुछ भी ऊपर दे देते हो उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप दे चुके हो, क्या पता वो आपको लग जाए बाई चांस। तो आप पहले प्लीज़ ऊपर में अच्छे अच्छे कॉलेजेस देना। ये सारे वीडियोस देख रहे हो किस लिए, कि वो कॉलेज ऑप्ट कर पाए या नहीं, तो Cut offs हम काफ़ी अच्छे से डील कर लिए। हम अगर एस टी कैंडिडेट की बात करें तो गाइज उसके लिए है बहुत ज़्यादा चांसेस, क्योंकि फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड तक, सेवेंटी एट्टी थाउजेंड तक आप ले सकते हो, बहुत अच्छा है भाई। और यहाँ पर एस सी कैंडिडेट का इस बीस तीस हज़ार रुपये की रैंक है, तो आप हर एक ऑप्ट कर सकते हो। जितने भी आपको यहाँ पर रैंक दिख रहे हैं, मेरे ख्याल से आपको यहाँ से चार पाँच हज़ार और प्लस कर लेना चाहिए और तब आपको सोचना चाहिए। और अगर आप टी एफ डब्ल्यू की बात करें तो गाइस यहाँ पर मैं देख सकता हूँ टी एफ डब्ल्यू में गाइस मैकेनिकल इंजीनियरिंग में नौ हज़ार तक टी एफ डब्ल्यू दे दी गई थी। तो मेरे ख्याल से गाइस आपकी अगर पाँच हज़ार दस हज़ार तक की टी एफ डब्ल्यू पे है तो पहले टी एफ डब्ल्यू सीट दे दो। गाइस आपके पास अनलिमिटेड चॉइसेस होंगी चूज़ करने के लिए, तो मेरे ख्याल से आपको अगर टी एफ डब्ल्यू कैंडिडेट हो तो टी एफ डब्ल्यू पहले दे दो, उसके बाद आप यहाँ पर Government college की ये सीट दे दो। तो अगर टी एफ डब्ल्यू मिल जाता है तो और सस्ता हो जाएगा ये कॉलेज, और नहीं मिलता है तो आपको Government college सस्ता होता ही है, तो आप मैनेज इतना कर सकते हो, मतलब आप इतने साइड इनकम भी कर पाओगे इन अ कॉलेज लाइफ कि आप ये कॉलेज की fees अफोर्ड कर पाओ। तो गाइज मेरे कॉल से मैं क्या रिव्यू दूंगा इस कॉलेज को, तो मैं गाइज इस कॉलेज को भी दूंगा फोर स्टार्स आउट ऑफ फाइव। और मेरे को लगता है कि गाइज ये कॉलेज काफ़ी अच्छा है और काफ़ी साल पुराना है। और गाइज मैंने इस कॉलेज के काफ़ी मस्तियों के बारे में खबर सुनी है, जैसे कि गाइज यहाँ पर जाने से इनका पहला धर्म होता है कि बच्चे को पहले पीछे मारना, उसके बाद हो गया कुछ पीछे मारना मतलब गाड़ पे लात लेना, ऐसा ही एक डायलॉग था वहाँ पर। एक दो के जी एल पी तो नाम की आपने सुनी होगी शायद, खड़गपुर की काफ़ी फेमस है, वहाँ पर फर्स्ट इंट्रोडक्शन ही होती है पहले गाड़ पे लात खाना। और यहाँ पर भी काफ़ी चीज़ें हैं, जैसे कि आ, कुछ आपने सुना है मतलब वो पीने खाने का, और एक बच्चा को पीना ही पड़ता है ये वो, तो ऐसी कुछ चीज़ें मैंने सुनी है इस कॉलेज के बारे में। ये सच है, इसकी मैं कोई गारंटी नहीं ले सकता, पर गाइस यहाँ कॉलेज में काफ़ी फ़न होता है, और क्योंकि ये कॉलेज काफ़ी आउटसाइड है तो मतलब काफ़ी मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो पढ़ते हैं यहाँ पर वो बेसिकली इन कैंपस के होते हैं, मतलब आप मतलब आउटसाइड द सिटी होते हैं, तो वो वहाँ पर जाके काफ़ी मस्ती कर पाते हैं। और इस कॉलेज की एक और चीज़ सुनिए कि गाइस Placements के लिए काफ़ी फोर्स करते हैं, और ये कॉलेज में काफ़ी जो स्टूडेंट्स होते हैं वो अच्छे फैमिली के होते हैं, तो इसलिए बाद में जाकर वो फ्यूचर स्टडीज़ की काफ़ी ज़्यादा खोज करते हैं, और इनकी बहुत ज़्यादा यहाँ पर सेलेक्ट हो जाते हैं, मतलब मैक्सिमम बच्चे यहाँ पर सेलेक्ट हो जाते हैं, जैसे गेट वेट में सेलेक्ट हो जाते हैं। तो कुछ अच्छे पढ़ने के लिए मैं ऐसे ही रिव्यू के हिसाब से कह रहा हूँ। तो मेरे ख्याल से गाइस ये कॉलेज काफ़ी अच्छा है और इनका इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा है, जिससे कि आप कॉलेज लाइफ एंजॉय कर पाओगे और साथ में बहुत कुछ सीख पाओगे। और प्लेसमेंट रेशियो आपने देखा कि अच्छा है, तो आप अगर इन कैंपस प्लेसमेंट के बारे में सोच रहे हो इन फ्यूचर, तो ये कॉलेज भी एक गुड चॉइस आपके लिए उभर के आ सकता है। क्योंकि गाइस आप जितने भी यहाँ पर देखो, आप एक प्राइवेट कॉलेज के देखोगे यहाँ पर, जैसे कि टेक्नो हो गया, हेरिटेज हो गया, तो ये सारी चीज़ों के आप जब देखोगे तो इनकी इनकी से ज़्यादा रैंक लगता है, तो आप समझ ही सकते हो किस लिए लगता होगा। पर अगर आप सोच रहे हो कि एक Government college खोजे और आप एक ब्राइट स्टूडेंट हो, आप कहूँ भी अपना करियर बना सकते हो, तो मेरे ख्याल से गाइस आपके लिए ये भी एक बेस्ट चॉइस उठ के आ सकता है। तो प्लीज़ अगर आपको ये अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ इस वीडियो को कीजिए एक लाइक और आज फ्यूचर वीडियोस के लिए कीजिए चैनल को सब्सक्राइब। और College Talk की पहले चार वीडियोस नहीं देखे आपने तो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन पर प्लेलिस्ट का लिंक देख सकते हो, या फिर आप वो सारे वीडियोस यहाँ पर भी देख सकते हो, तो आप जाकर देख सकते हो। और मज़ा आने लगा है, और भी हम नेक्स्ट वीडियो में और एक Government college की बात करेंगे।